हेलो एवरीवन, सो आज के इस क्लास में Plazo पैंट की कटिंग देखने वाले हैं। पिछले क्लास में जैसे कि ऊपर आपको पैटर्न दिख रही है वैसी कुर्ती मैंने सिखाई थी इसकी, तो इसी के नीचे की Plazo पैंट की कटिंग आज सीखने वाले हैं इस वीडियो में। तो Plazo पैंट में जो कॉमन प्रॉब्लम्स होती है, जैसे कि पैंट बीच में से ऊपर खींचना, हिप में से टाइट होना और इलास्टिक और ये सब परफेक्टली ना लगना, वो सारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलेगा। और इसमें हम स्पेशल टेक्निक सीखने वाले हैं, क्रॉच की कटिंग, जो आसन हम बोलते हैं उसको, वो पीछे का हमेशा ज़्यादा कट होना चाहिए Plazo में और आगे का कम, तो वो किस तरह से मार्किंग करनी है प्रॉपर, वो हम आज की इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो ये जो टेक्निक, ये जो मार्किंग है, वो आपको शायद कभी आ, शायद आपने कहीं देखी नहीं होगी किस तरह से हमें Plazo का बैक का क्रॉच हम बढ़ा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में वही हम देखने वाले हैं, डिफरेंट टाइप टाइप की मार्किंग। तो आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलो सबसे पहले हम अस्तर काटेंगे, फिर उसके बाद मेन फैब्रिक काटेंगे। तो अस्तर पे मार्किंग करना स्टार्ट करते हैं।
तो चलो मार्किंग चालू करते हैं। तो देखो इस तरह फोर फोल्डिंग किया है मैंने, पहले डबल फोल्ड था ये फैब्रिक, पहले इस तरह से फोल्डिंग हुआ है, उसके बाद मैंने ऐसे फोल्ड किया, यानी फोर फोल्ड है अभी टोटल फोर लेयर्स। Plazo के मेजरमेंट में हमें only length, waist and hip चाहिए। तो सबसे पहले मैं लेंथ मार्क कर रही हूँ फोल्डिंग वाले पार्ट से। अभी देखो ये फोर लेयर है, one two three and four. यहाँ से लेंथ देख लेते हैं। लेंथ में रख लेती हूँ thirty nine inches with margin. अभी देखो एटलीस्ट आपके पास ऊपर से होना चाहिए दो से ढाई इंचेस एक्स्ट्रा फैब्रिक, ठीक है, ऊपर से वो एक्स्ट्रा होना चाहिए। तो यहाँ फोल्डिंग साइड से हम सारी मार्किंग चालू करेंगे, ये फोल्ड साइड है।
फोल्डिंग साइड पे हम सारी मार्किंग चालू करेंगे। ये हमारी वेस्ट लाइन होगी, कमर की लाइन, और इसके ऊपर दो से तीन इंच एक्स्ट्रा होना ज़रूरी है, कंपलसरी। तो सबसे पहले लेंथ मार्क कर ली, उसके बाद हम क्रॉच लेंथ मार्क करेंगे, जो कि मेरे साइज में क्रॉच लेंथ होगी दस इंच। क्रॉच लेंथ का फॉर्मूला है बहुत ही अच्छा, उसके हेल्प से मैंने टेन इंच मार्क कर दिया यहाँ पे। यानी आप thirty two waist thirty two hip है तो आप है ना टेन मार्क कर सकते हो, और ये लेंथ पे डिपेंड करता है आपके। इसके बाद भी मैं आपको बताऊंगी ये कैसे चेक करना है। तो फोल्डिंग फोल्डिंग से टेन इंच मार्क कर दिया। अब यहाँ पे मैं waist divide by four, sorry hip divide by four plus two point five inches margin and loosening, यानी हिप्स, आपका जो हिप वाला पोर्शन है, कमर नहीं, हिप, हिप का जो पोर्शन है आपका, उसको चार से भाग करना है, प्लस ढाई इंच ऐड करना है। तो मेरा हिप है thirty four inches, thirty four divide by four, thirty four का चौथा भाग साढ़े आठ प्लस ढाई इंचेस, ग्यारह इंच हो जाएगा। अब सेम इस ग्यारह इंच को मैं यहाँ निशान लगाऊंगी और दोनों को मिला लूंगी। देखो अब आप सोच रहे होंगे क्रॉच लेंथ किस तरह से करना है। तो क्रॉच लेंथ आपका हिप मेजरमेंट, अब मेरा हिप मेजरमेंट और वो दोनों मेजरमेंट मैं यहाँ लिखती हूँ। हिप मेजरमेंट मेरा है थर्टी टू, थर्टी फोर और लेंथ है थर्टी सेवन। सो इन दोनों में से जो कम होता है उसको तीन से भाग करना है और माइनस वन करना है, एक इंच घटा देना है। हिप और लेंथ में से जो कम हो उसका तीसरा भाग माइनस वन इंच। क्यों? क्योंकि आ, किसी का मान लो हिप ज़्यादा है और हाइट कम है, तो अगर हमने हिप के हिसाब से कर लिया तो उनका क्रॉच घुटने तक आ जाएगा। तो हमने हिप के हिसाब से नहीं करना, उस केस में लेंथ के हिसाब से करना है। यानी जिसकी हाइट छोटी रहेगी उसको हाइट के हिसाब से करो, जिसका हिप्स बड़ा रहेगा तो उसका हाइट के हिसाब से करना है। जो पतला है मेरे जैसा तो उसका हिप के हिसाब से करना है। तो इस तरह से होता है। यहाँ से मैं डेढ़ इंच मार्क करूँगी, ये भी साइज़ के अकॉर्डिंग आप बढ़ा सकते हो। यहाँ से वन पॉइंट फाइव इंच मेरे साइज़ में। अब मैं इन दोनों का सेंटर करूँगी और क्रॉच बना लूँगी। क्लियर दिखाई दे रहा है ना? चलो अभी ये क्लियर हो गया। सबसे पहले लेंथ, फिर क्रॉच का मेजरमेंट इस इस हिसाब से मार्क करना है। फिर यहाँ से हिप का चौथा भाग प्लस ढाई इंच लूजिंग एंड मार्जिन, आधा इंच मार्जिन में चला जाएगा और दो इंच हिप में लूजिंग में रह जाएगा। यह भी आप बढ़ा सकते हो, तीन साढ़े तीन ले सकते हो अगर किसी की हैवी साइज है, और ये भी आप इंक्रीज कर सकते हो। उसके बाद मैं यहाँ से फ्लेयर मार्क करूंगी, तो फ्लेयर मुझे अभी नॉर्मल चाहिए ग्यारह इंच का। उसके बाद हम शेप वाली स्केल से मार्किंग कर देंगे। ब्लू से कर दिया। देखो अभी जो वाइट मार्किंग है वो सारी फ्रंट की है, लेकिन बैक में हमें क्या करना है वो देखना है। तो बैक में हम यहाँ से डेढ़ इंच अंदर जाएंगे। ब्लू मार्किंग बैक की है, ये वाली, ये सारी जो अभी तक मार्किंग की वो सब फ्रंट की है, ठीक है। डेढ़ इंच अंदर जाएंगे, डेढ़ इंच ऊपर जाएंगे। ये जो ऊपर जाने वाला हिसाब है वो आप थोड़ा बहुत बढ़ा सकते हो बड़े साइज में। तो डेढ़ इंच अंदर, डेढ़ इंच ऊपर और साइड में से ऑन फोल्ड है हमारा, ठीक है, यानी हम स्लीव्स की तरह कटिंग करने वाले हैं। अब इन दोनों पॉइंट को मिला लूंगी। उसके बाद हमें इस पॉइंट को इस पॉइंट सेंटर पॉइंट से मिलाना है सीधी लाइन से। उसके बाद हम यहाँ से बढ़ाएंगे दो इंच इन एनी साइज, वो भी आप साइज के हिसाब से बढ़ा सकते हो, किसी साइज में ढाई इंच ले सकते हो, ठीक है। तो अभी ये जो सेम मार्किंग है, पहले मैं बैक में एक इंच बढ़ाऊंगी नीचे से, एटलीस्ट घुटने तक, नी तक वन वन इंच बढ़ेगा। अभी इस पॉइंट से मैं ये मिला लूंगी। तो ये जो ब्लू मार्किंग आपको दिख रही है वो बैक की है और ये फ्रंट की है। अभी ये दोनों मेजरमेंट सेम होना चाहिए। देखो ये जो स्केल है शो पीस के लिए नहीं है, इस स्केल में इंचेस लिखे हुए होते हैं। तो मैं इस तरह से फ्रंट पहले फ्रंट पे रखूंगी ये स्केल। तो यहाँ सेवेंटी टू आ रहा है, सेवेंटी टू पॉइंट वन, मतलब यहाँ से जितना भी आ रहा है वो मैं देख रही हूँ सेवेंटी टू पॉइंट वन। तो same seventy two point one यहाँ से मेरा आना चाहिए और मैं कट कर दूंगी वहाँ से। यहाँ है सेवेंटी टू पॉइंट वन। तो ये दोनों लाइन सेम हुई, ये दोनों लाइन सेम हुई, तो हम जब जोड़ेंगे आगे पीछे वाला भाग तो मैच होगा, बड़ा छोटा नहीं होगा। तो ये मुझे मिल गया एक पॉइंट। इस पॉइंट को मैं मिलाऊंगी यहाँ से, यानी बैक का क्रॉच बनाना है कर्व शेप में। तो ये जो ब्लू मार्किंग है यहाँ से इस तरह से पीछे की मार्किंग है और ये जो येलो मार्किंग है वो फ्रंट की मार्किंग है। अब इंटरेस्टिंग पार्ट है कि कटिंग कैसे होगा।
एकदम ध्यान से देखना है क्योंकि कटिंग सही नहीं हुई तो सारी मार्किंग बर्बाद हो जाएगी। तो सबसे पहले मैं बाहर बाहर की मार्किंग से कट करूंगी। ऐसी मार्किंग आपने नहीं देखी होगी शायद आज तक, Plazo की मार्किंग किसी ने ऐसी नहीं की। ये मेरे एक्सपीरियंस से बनाया गया मेथड है जिससे Plazo बीच में से खींचता नहीं है, सिंपल। अभी बातें बिना किए बिना हमें ये कट करना है, वो भी ढंग से, ताकि बैक और फ्रंट दोनों मिल जाए, आगे पीछे का भाग। तो मैं यहाँ तक आ गई। फिर ये येलो लाइन को भूल नहीं जाना है, येलो पे काटना है, यानी बाहर बाहर की मार्किंग से कट करना है हमको। सीढ़ी की तरह काटेंगे। ये देखो, फोटो भी क्लिक कर लो। यहाँ तक कैसा लगा आप सबको मार्किंग? इजी, सब कुछ क्लियर यहाँ तक। अब हमें क्या करना है, अब हमें स्लीव्स की तरह करना है। देखा तो अब हमें स्लीव्स की तरह काटना है, तो इसको मैं हटा दूंगी, ऐसे वीडियो बना लो। अभी मैं खोलूंगी इसको। देखो अब खोलते वक्त हमें क्या करना है, बाजू की तरह रखना है। जैसे हम बाजू को रखते हैं पहले स्लीव्स को, ये एक ऐसे रखा खोल के, फिर दूसरा उसके ऊपर रखा, यानी दोनों में फ्रंट और बैक दोनों भी कटेंगे। तो ऐसे फोल्ड होना चाहिए, एक में ही फ्रंट और एक में ही बैक चाहिए हमें, दोनों में भी, एक में ही दोनों साइड फ्रंट ऐसे नहीं करना। अब देखो हमें इसको फ्रंट और बैक में कैसे कन्वर्ट करना है वो हम देखेंगे। देखो ये ब्लू लाइन हमारी बैक की है, पीछे की, ठीक है। तो पीछे की लाइन से कितना एक्स्ट्रा है ये मैं हाइड कर दूं तो बैक बन जाए, ठीक है। ये मैं ऐसे काट दूं तो बैक बन जाए, तो इसमें नहीं काटेंगे, उसमें काटेंगे और उसको बैक बना लेंगे, यानी कि इसमें इतना पार्ट काट लेना है। ये हो गया बैक। अब इसको हम बना सकते हैं फ्रंट। तो फ्रंट की कौन सी मार्किंग है, येलो वाली मार्किंग। यहाँ से आते हुए यहाँ तक होते हुए फिर अंदर चले जाएंगे और ये काट लेंगे तो हमें फ्रंट मिल जाएगा। तो चलो काटें।
देखो अभी यहाँ तक आके बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं कि ये ब्लू लाइन से काट लेते हैं मेरे ऑफलाइन स्टूडेंट, तो आपको वो गलती नहीं करनी क्योंकि आपको रिपीटेडली वीडियो देखने मिल रहा है। तो यहाँ से मैंने ये चीज़ काटी, फिर यहाँ से आ जाऊंगी। आप लोग इसका एकदम स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि किस तरह से हमें क्या क्या पार्ट उड़ा देना है कहाँ से। एक बार और फोटो ले लो। ये देखो, ये तीन पार्ट उड़ाना है तो फ्रंट और बैक दोनों निकल जाएगा। अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो रहा है तो आप सेम मेरे जैसा करते जाओ तो सब क्लियर हो जाएगा। उसको डी एन डी पे डाल दो ना, आज वैसे भी संडे है। तो इतना क्लियर हमने कौन कौन सा पार्ट उड़ाया। अब देखो फ्रंट और बैक कैसे हमें मिला। ये है हमारा फ्रंट और ये है हमारा बैक। क्लियर? तो देखो दोनों बाजू में मैं रख के बता रही हूँ, दोनों साइड के पैर रख के बता रही हूँ। ये देखो क्लियर, एक में ही बैक और एक में ही फ्रंट कटिंग होना चाहिए दोनों। तो देखो एक ही पार्ट में हमें फ्रंट मिल गया और फ्रंट और बैक बैक के क्रॉच में कितना अंतर है वो देखिए, एटलीस्ट तीन इंच का अंतर मिल गया हमें। तो तीन इंच जब बैक आगे से बड़ा कटिंग होगा तभी हमारा पैंट परफेक्ट बनेगा, क्योंकि पीछे हिप है। नहीं तो पैंट क्या करती है, सारा जो आगे का क्रॉच है पीछे खींच के लेके जाती है, क्योंकि पीछे हिप है, हिप की वजह से पीछे चला जाता है और बीच में से पैंट उठने लगती है। यही रीज़न है। और आयरन करने से बहुत सारे वीडियो मैंने ऐसा भी देखा कि आपके बीच में से पैंट खींच रही है तो पकड़ के ऐसे जोर से आयरन करो, लेकिन आयरन से नहीं होगा, जब वो अच्छे से कटिंग ही नहीं हुआ है तो आयरन क्या करेगी। तो everyone is clear with this drafting cutting, सबको क्लियर। अभी हम मेन फैब्रिक काट लेंगे और फिर स्टिचिंग में चलेंगे। अभी बस पंद्रह बीस मिनट का काम है सिलाई का। तो पीछे इलास्टिक एंड फ्रंट बेल्ट देख करेंगे हम।
ये दोनों उठा लो, लाओ अभी मुझे दे दो। अभी खोल के ट्रिम कर लेंगे आजू बाजू का। फ्रंट फ्रंट आमने सामने रखें, जैसे स्लीव्स रख के जोड़ते हैं वैसे रख दूंगी और फिर सिलाई चालू करूंगी। चलो क्रॉस जोड़ने से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये वाले हिस्से में आपस में जोड़ दूंगी। देखो बैक का क्रॉच फ्रंट से ज़्यादा हो गया, पीछे का क्रॉच आसन। अब अस्तर मोड़ देती हूँ मैं थोड़ा ज़्यादा, अस्तर हमें अलग से मोड़ना होगा नीचे का।
इसका ज्वाइंट कर लिया जाए क्योंकि उसी के बाद हमारा जो है बेल्ट लगेगा। अब बेल्ट कर लेते हैं। देखो ये ध्यान रखना है कि ये कितना ज़्यादा हो रहा है, मेरा हिप सेवनटीन है तो ये नाइनटीन आ रहा है, तो आराम से घुस जाएगा हिप में से। अभी इसको काट लेंगे दो इंच चौड़ा, सीधे पे ज्वाइन कर लूँगी। अभी फ्रंट में हम कैनवास अटैच कर सकते हैं या नॉर्मली फोल्ड कर सकते हैं। तो मैं यह नॉर्मल फोल्ड कर लेती हूँ। ये आगे वाला भाग है और वो पीछे वाला है, बड़ा वाला। तो आगे वाले भाग पे हम निशान लगा लेते हैं फ्रंट पार्ट में कि यहाँ से हमें कमर का चौथा भाग चाहिए, waist divide by four. Front part में सेंटर से वेस्ट डिवाइड बाय फोर चाहिए। तो कितने पे मार्किंग लगाऊंगी मैं, मेरी वेस्ट ट्वेंटी एट के करीब है तो सेवन पे मार्क किया जाए।
यानी कि यहाँ तक बिना इलास्टिकेटेड रहेगा। क्लियर? यहाँ तक हमारा बिना इलास्टिक वाला रहेगा, नॉर्मल फोल्डिंग। तो चलो नॉर्मल फोल्डिंग कर ली जाए यहाँ तक। पहले टॉप स्टिच लगा लेती हूँ। तो क्लियर कि आगे वाले पार्ट में हमें बिना कैनवास या कैनवास के साथ रखना है और पीछे इलास्टिक। तो पहले बिना कैनवास वाला यानी फ्रंट पार्ट जो कैनवास या बिना कैनवास वाला हमें रखना है वो हम रखेंगे कमर का आधा टोटल। तो कमर का चौथा भाग इस तरफ से और वेस्ट डिवाइड बाय फोर इस तरफ से। अब इसको मोड़ देंगे और मोड़ेंगे कितना, इलास्टिक के साइज का। आने की वजह से खींच रहा है। देखो आ गया कमर वाला हिस्सा। तो यहाँ मैं अपना इलास्टिक काट के रखूंगी। देखो अभी आगे तो कमर का आधा कर लिया, बाकी आ कमर का आधा का इलास्टिक पीछे लगाना है। तो इलास्टिक हमें टोटल वेस्ट का आधा नहीं लगाना, कमर का आधा नहीं लगाना, माइनस टू इंच लगाना है। टू इंच घटेगा तभी इलास्टिक फिट बैठेगा हमारे। अगर पूरा पूरा काट लेंगे तो लूज लूज रहेगा। तो कमर का आधा माइनस टू, तो जितनी भी आपकी वेस्ट है उसका आधा माइनस टू इंचेस करना है। अगर आपको पूरे में इलास्टिक लगाना है तो कमर में माइनस फोर इंच करना है, ठीक है। तो ये आ, Plazo में इलास्टिक डालने का आ, इलास्टिक का कैलकुलेशन है कि अगर आप पूरे में इलास्टिक डालना चाहो तो कमर में चार इंच माइनस करना है, और अगर आधे में इलास्टिक डालना चाहो सिर्फ बैक में पीछे में, तो पीछे कमर का पीछे जो कमर का आधा है उसका इलास्टिक में माइनस टू करना है, और आगे कमर का आधा रहेगा कैनवास वाला पार्ट। आगे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, नहीं तो पूरा पीछे का सिस्टम हिल जाएगा। मेरी कमर अट्ठाईस चौदह तो माइनस टू ट्वेल्व ले लेते हैं। तो इस ट्वेल्व इंच वाले इलास्टिक को मैं रख दूंगी यहाँ पे। नीचे सिलाई आ गई क्या? तो यहाँ पे मैं इलास्टिक जो काटा हुआ है वो मैं रख दूंगी।
और पहले खड़ी सिलाई मार लूँगी इलास्टिक पे। अब इलास्टिक के जस्ट बाजू में सिलाई मारना है हमें, इलास्टिक के ऊपर नहीं मारना। इलास्टिक खींच लूँगी। अभी हमारा आ गया ये साइड पार्ट। ये देखो, अब इसके बीच में एक सेंटर में स्टिच लगा लेते हैं। तो साइड में देखो हमारी पूरी फिनिशिंग हो गई, नीचे का धागा खत्म। अभी देखो ये जो हमारा सेंटर का क्रॉच है उसके इस तरफ और उस तरफ दोनों तरफ सेम फैब्रिक होना चाहिए, तभी सेम है हमारा।
तो ऐसा लगा इलास्टिक लगाने का टेक्निक इजी। अब सिर्फ नीचे का मोड़ देते हैं, फिर फाइनल लुक दिखा देते हैं हम। अंदर से भी फुल फिनिश्ड और ऊपर से भी हमारा हाइड एंड बेल्ट की तरह हो गया। आयरन चालू रखना। हाँ हो गया रे, हो गया। देखो पीछे का क्रॉच आगे से इतना बड़ा है। अभी इसका हम फाइनल लुक देखेंगे, पहले आयरन फिनिशिंग देख लेते हैं।
चलो अभी पहन ली जाए। Are you all excited for the final look? देखो सेंटर से एकदम हमारा फिनिशिंग वाला पार्ट एकदम बन गया है, बिल्कुल भी पैंट बीच में से खींच नहीं रही है, एकदम फ्लैट लग रहा है। तो कोई भी साइज़ में अगर हम साइज़ के अकॉर्डिंग करेंगे तो सेम ऐसी फिटिंग और फिनिशिंग आएगी। देखो बैक में भी एकदम कंफर्टेबल इलास्टिक के वजह से, और हिप भी देखो थोड़ा थोड़ा लूज़ है। तो अगर आपको इतना लूज़ नहीं चाहिए तो मैंने ढाई इंच प्लस किया था, तो आप लोग डेढ़ इंच या दो इंच प्लस कर सकते हो, लेकिन हैवी साइज़ में तो ढाई इंच तो प्लस करना ही पड़ेगा। देखो अभी मेरा इतना कंफर्टेबल Plazo ये बना है, ढाई इंच प्लस किया तो एकदम परफेक्ट बना। अगर मैं दो ले लेती तो, तो शायद थोड़ा सा कम होता हिप में, अगर मैंने दो इंच एक्स्ट्रा नहीं लिया होता इतना होता, लेकिन अभी एकदम कंफर्टेबल है, कोई भी रिंकल नहीं बन रहा। और फ्रंट में आप देख सकते हो एकदम फ्लैट।